यीशु मसीह के जीवन क्रम को हम लोग ध्यान कर रहे हैं। इस संसार में देह रूपी होकर प्रवेश करने से पहले सनातन युग में परमेश्वर के उस राज्य में स्वर्गलोक में परमेश्वर होकर और मनुष्य का रूप धारण करने के लिए निर्णय लेते हुए यीशु मसीह किस प्रकार से मरियम के गर्भ में धारण होते हैं और एक छोटे शिशु के रूप में संसार में जन्म लेते हैं। उसके बाद उनकी परवरिश में उनका बचपन, उनकी जवानी और उनकी सेवकाई की आरंभ की स्थितियों को देखते हैं। किस प्रकार से यीशु मसीह की बपतिस्मा होते हैं और किस प्रकार से आत्मा के द्वारा सिखाए जाने के लिए जंगल में ले जाए जाते हैं और शिक्षा के बाद में परीक्षा करवाने के लिए शैतान उनको वहाँ पर प्रतीक्षा करता है। संपूर्ण शिक्षा और संपूर्ण परीक्षाओं को खत्म करने के बाद यीशु मसीह उस जंगल से बाहर आते हैं, उस पहाड़ से नीचे उतर आते हैं, मानव समाज में प्रवेश करते हैं, सेवकाई का आरंभ करते हैं। इस भौतिक शरीर में रहते हुए यीशु मसीह ने कुल अपने जीवन काल में सैंतीस ऐसे बड़े चमत्कारों को किए थे, जिनके बारे में मत्ती का सुसमाचार, मरकुस, लूका और यूहन्ना के सुसमाचार में इन सारी घटनाओं को देखते हैं। यीशु के जीवन क्रम में एक एक चरण से हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं। अपनी पूर्ण सेवकाई के दौरान यीशु मसीह ने सैंतीस ऐसे चमत्कारों को किए हैं, ऐसे अद्भुत कामों को किए हैं, चंगाइयों को किए हैं, छुटकारे के कामों को किए हैं, मुर्दों को जिलाए हैं। इनमें से अब तक हमने बारह चमत्कारों को देखा है। आज तेरहवें चमत्कार की ओर अपनी दृष्टि को लेकर चलते हैं। ये तेरहवीं चमत्कार और बारहवीं चमत्कार दोनों एक समय होते हैं, बस फर्क इतना है, एक यात्रा में होता है और दूसरा यात्रा खत्म होने के बाद। यीशु मसीह अपने चेलों को संग लेकर झील के उस पार जाना चाहते हैं जो गदरेनियों के देश है, जहाँ ऐसे लोग रहते हैं जो यीशु मसीह को नहीं जानते हैं, जहाँ एक ऐसी जाति निवास करती हैं जो यहूदियों के परमेश्वर अर्थात सृष्टिकर्ता परमेश्वर को नहीं मानते हैं, क्योंकि वो उन्हें जानते नहीं थे। इन्हें बाइबल के शब्दों में देखा जाए तो अन्य जाति कहा जाता है। तो यीशु मसीह आज उसी गदरेनियों के देश में अन्य जातियों के पास जाना चाहते हैं, लेकिन जाते समय यात्रा में थे, नाव में जा रहे थे। यीशु मसीह जाकर सो गए हैं। बीच रास्ते पर आंधी आती है, तूफान आते हैं और यीशु मसीह के चेले घबराकर यीशु के पास आकर उन्हें जगाते हैं, हे प्रभु, हे स्वामी, हम नाश हुए जाते हैं, उठो और हमें बचाओ। यीशु मसीह उठते हैं, उनके अल्पविश्वास को देखकर उन्हें डांटते हैं। साथ ही साथ यीशु मसीह ने आंधी को और पानी को भी डांटा, दोनों ही शांत हो गए हैं। उसके बाद यात्रा आगे बढ़ती है। अपनी समुद्र की यात्रा को समाप्त करके गदरियों के देश में प्रवेश करते हैं। जैसे यीशु मसीह अपनी नाव से उतरकर उस देश में प्रवेश करते हैं, वहाँ पर उनके स्वागत करने के लिए एक और चमत्कार इंतजार कर रही थी। चमत्कार का अर्थ है जहाँ पर असंभव के कामों को संभव करना, जहाँ पर घटी है, जहाँ पर नुकसान है, जहाँ तकलीफ है, जहाँ तंगी है, जहाँ मुसीबत है, वहाँ पर राहत को लेकर आना।
अनहोनी चीज़ को होनी करना, इसी को चमत्कार कहते हैं। जो मनुष्य के सामर्थ्य से नहीं हो सकते हैं, जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के सामर्थ्य से होती है, उसी को चमत्कार कहते हैं। एक असंभव सा काम जो संभव हो चुका है, उसका नाम दिया जा सकता है अद्भुत काम हुआ है। उसे नाम दिया जा सकता है कि चमत्कार हो चुका है। इसे अद्भुत काम भी नाम दिया जा सकता है, क्योंकि यह अद्भुत काम था, अद्भुत रीति से किया गया था। यह पराक्रमी सामर्थ्य से किया गया था, मानवीय ताकत से नहीं किया गया था, अनजानी एक ताकत से की गई थी। इसलिए इसे अद्भुत काम या फिर आश्चर्य के काम या फिर चमत्कार कहते हैं। पवित्र शास्त्र में से मत्ती रचित सुसमाचार आठवां अध्याय उसका अट्ठाईस वचन से पढ़ेंगे। जब वह उस पार गदरनियों के देश में पहुंचा तो दो मनुष्य जिनमें दुष्टात्माएं थी कब्रों से निकलते हुए उसे मिले, जो इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्ग से जा नहीं सकता था। और देखो, उन्होंने चिल्लाकर कहा, हे परमेश्वर के पुत्र, हमारा तुझसे क्या काम? क्या तू समय से पहले हमें दुख देने यहाँ आया है? उनसे कुछ दूर बहुत से सुअरों का एक झुंड चल रहा था। दुष्टात्मा ने उससे यह कहकर विनती की कि यदि तू हमें निकालता है तो सुअरों के झुंड में भेज दे। उसने उनसे कहा, जाओ। वे निकलकर सुअरों में पैठ गए और देखो, सारा झुंड कड़ाड़े पर से झपट कर पानी में जा पड़ा और सब डूब मरे। और चरवाहे भागे और नगर में जाकर ये बातें और जिनमें दुष्टात्मा थी उनका सारा हाल कह सुनाया। और देखो, सारे नगर के लोग यीशु से भेंट करने को निकल आए और उसे देखकर विनती की कि हमारे सिवानों से बाहर निकल जा। आइए हम इसी भाग को लूका रचित सुसमाचार आठवां अध्याय छब्बीस वचन से पढ़कर देखेंगे। फिर गेरासेनियों के देश में पहुंचा जो उस पार गलील के सामने है। जब वह किनारे पर उतरा तो उस नगर का एक मनुष्य उसे मिला जिसमें दुष्टात्माएं थी और बहुत दिनों से न कपड़ा पहनता था और न घर में रहता था, वरन कब्रों में रहा करता था। वह यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके सामने गिरकर ऊंचे शब्द से कहा, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु, मुझे तुझसे क्या काम? मैं तेरी विनती करता हूँ, मुझे पीड़ा ना दे। क्योंकि वह उस अशुद्ध आत्मा को उस मनुष्य में से निकलने की आज्ञा दे रहा था, इसलिए कि वह उस पर बार बार प्रबल होती थी। और यद्यपि लोग उसे सांकलों से और भेड़ियों से बांधते थे, तो भी वह बंधनों को तोड़ डालता था और दुष्टात्मा उसे जंगल में भगाए फिरती थी। यीशु ने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है? उसने कहा, सेना, क्योंकि बहुत दुष्टात्माएं उसमें बैठ गई थी। और उन्होंने उससे विनती की कि हमें अथाह गड्ढा में जाने की आज्ञा ना दे। वहां पहाड़ पर सूअरों का एक झुंड चल रहा था। सो उन्होंने उससे विनती की कि हमें उनमें बैठने दे। सो उसने उन्हें जाने दिया। तब दुष्टात्मा उस मनुष्य निकलकर सूअरों में गई और वह झुंड कड़ाड़े पर से झपट कर झील में जा गिरा और डूब मरा।
चरवाहे ये सब देखकर भागे और नगर में और गाँव में जाकर उसका समाचार बता दिए। और लोग ये जो हुआ था उसे देखने के लिए आए थे और यीशु के पास आकर जिस मनुष्य दुष्टात्मा निकली थी उसे यीशु के पाँवों के पास कपड़े पहने और सचेत बैठे हुए पाकर डर गए। और देखने वालों ने उनको बताया कि वह दुष्टात्मा का सताया हुआ मनुष्य किस प्रकार अच्छा हुआ। तब गिरासेनियों के आसपास के लोगों ने यीशु से विनती की कि हमारे यहाँ से चला जा, क्योंकि उन पर बड़ा भय छा गया था। सो वह नाव पर चढ़कर लौट गया। जिस मनुष्य दुष्टात्मा निकली थी वह उससे विनती करने लगा कि मुझे अपने साथ रहने दे, परंतु यीशु ने उसे विदा करके कहा, अपने घर को लौट जा और लोगों से कह दे कि परमेश्वर ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए हैं। वह जाकर सारे नगर में प्रचार करने लगा कि यीशु ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किए। जब यीशु लौट रहा था तो लोग उससे आनंद के साथ मिले, क्योंकि वे उसकी बाट जोह रहे थे। नाव से टकराकर नाव को तोड़कर उन्हें डुबाते हुए मृत्यु के द्वार तक पहुंचाने वाले उन समुद्री लहरों को डांटकर यीशु मसीह ने दोनों को शांत कर दिया था। उसके बाद गदरेनों के देश में पैर रखते हैं। जैसे ही पैर रखते हैं, यीशु मसीह का सामना एक दुष्टात्माग्रस्त व्यक्ति के साथ होती है। मत्ती के सुसमाचार में हमने देखा था दो व्यक्ति वहां पर नजर आते हैं, लेकिन लूका ने जब लिखा है तो एक व्यक्ति के बारे में लिखा है। इन वचनों के ऊपर जब गौर करते हैं, मत्ती ने सारांश में लिखा है कि दो व्यक्ति वहां पर नजर आते हैं जिनमें दुष्टात्माएं थी, लेकिन लूका के शब्दों में जब लिखा जाता है यीशु मसीह और दुष्टात्माग्रस्त व्यक्ति के बीच में जितनी भी बातचीत होती है, उनकी बातचीत की हर एक विवरण को लिखा है, लेकिन लूका ने सिर्फ एक ही व्यक्ति को प्रस्तुत किया है, जिसका अर्थ यह है वहां पर दो व्यक्ति थे, लेकिन एक के साथ बातचीत चल रही थी। दुष्टात्माग्रस्त मनुष्य तो दो थे, लेकिन उनमें से एक व्यक्ति था जिनके अंदर बहुत सारी दुष्टात्मा बैठे हुए थी और दुष्टात्माएं उस व्यक्ति को परेशान किए जा रहे थे। बार बार उसके अंदर प्रवेश करते हैं, बार बार उसे सताए करते हैं। और यीशु मसीह की बातचीत इस व्यक्ति के साथ सीधे होती है और इस व्यक्ति के भीतर से दुष्टात्मा कहते हैं, हम अकेले नहीं हैं, हम बहुत बड़ी सेना हैं। ये अपने नाम इसलिए बताते हैं क्योंकि यीशु मसीह ने इनको अपना नाम पूछा था। वे कहते हैं, हम अकेले नहीं हैं, हम बहुत बड़ी एक सेना हैं। देखते किस प्रकार रहा करता था मनुष्य। सत्ताईस वचन में लिखा हुआ है, बहुत दिनों से कपड़े नहीं पहनता था और ना ही ये घर में रहता था। इनका निवास स्थान कब्रिस्तान था। यीशु को देखते ये व्यक्ति चिल्लाकर बड़ी ऊंचे शब्द में पुकार कर कहने लगा, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु, मुझे तुझसे क्या काम? मैं तेरी विनती करता हूं, तू मुझे पीड़ा ना दे।
ये दुष्टात्मा जानते हैं यीशु मसीह कौन है और पूरी तरह से पहचानते हैं, बहुत अच्छी तरह से पहचानते हैं। हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु, इस प्रकार का संबोधन अभी तक यीशु मसीह के बारे में किसी ने नहीं किया है। हमने इससे पहले भी इस प्रकार से ध्यान किया था। यीशु मसीह को पहचानने वालों में अगर कोई प्रभु के रूप में, मसीहा के रूप में पहचानते हैं, तो सबसे पहले यीशु की सामर्थ को, यीशु की शक्ति को और यीशु की पहचान को मरियम जानती है, क्योंकि मरियम के सामने भविष्यवाणी की गई थी और इसलिए मरियम जानती है कि यीशु कौन है। उसके बाद अगर यीशु मसीह को कोई जानते हैं तो सिर्फ बपतिस्मा यूहन्ना जानते हैं। उसके बाद अगर यीशु मसीह को मसीहा के रूप में किसी ने देखा है तो सामरी स्त्री ने देखा है और सामरी देश के लोगों ने जाना है कि यीशु ही मसीहा है जिनकी इंतज़ार भी कर रहे थे। इसके बाद अगर यीशु को मसीहा के रूप में जानते हैं तो वो सिर्फ दुष्टात्मा जानती हैं। अभी तक यीशु के चेलों में से किसी ने भी नहीं पहचाना कि यीशु मसीहा है और जिनकी वो बाट जो रहे हैं वही परमेश्वर का पुत्र, परम प्रधान का पुत्र यीशु मसीह हैं। आज दुष्टात्मा यीशु मसीह के बारे में कहते हैं, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु, मैं तुझसे विनती करता हूँ कि तू मुझे पीड़ा ना दे। वो जानता है कि यीशु मसीह उसे बंदी बनाकर उसे अधोलोक में डाल सकता है। दुष्टात्मा जानते हैं कि संसार को छोड़ने के बाद उनका अंतिम लक्ष्य स्थान अधोलोक होगा और वहीं पर वे सनातन के लिए, अनंत काल के लिए पीड़ा को प्राप्त करते रहेंगे। इसलिए यीशु मसीह से विनती करते हैं कि उनको पीड़ा ना दे, क्योंकि वो शुद्ध आत्मा जानता था कि मनुष्य में से निकलने की आज्ञा यीशु मसीह देने वाला है और इसलिए वो यीशु मसीह के सामने भी उस व्यक्ति के भीतर बार बार प्रबल होने लगी, लेकिन यीशु मसीह उसे बाहर निकलने की आज्ञा देते हैं। इस व्यक्ति के अंदर इतनी सामर्थ्य, इतनी शक्ति थी कि बार बार इसे सांकलों से बांधा जाता था, इसे बेड़ियों से बांध दिया जाता था, लेकिन वो सारे बंधनों को तोड़कर बाहर निकलाता था और उसके बाद दुष्टात्मा उसे जंगल में भगाए फिरती थी। दुष्टात्मा ग्रस्त इस व्यक्ति के बारे में मरकुस कुछ और विवरणों को जोड़ते हैं। आइए इन्हीं बातों को देखेंगे मरकुस का सुसमाचार पांचवा अध्याय पहला वचन से। और वे झील के पार गेरासेनों के देश में पहुंचे और जब वह नाव पर से उतरा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें दुष्टात्मा थी कब्रों से निकलकर उसके सामने आ मिला। वह कब्रों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी ना बांध सकता था, क्योंकि वह बार बार बेड़ियों और सांकलों से बांधा गया था। पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े कर दिया और कोई उसे अपने वश में नहीं कर सकता था। वह लगातार रात दिन कब्रों में और पहाड़ों में चिल्लाता और अपने आप को पत्थर से घायल करता था। वह यीशु को देखकर दूर ही से दौड़ा और उसे प्रणाम किया और ऊंचे शब्द से चिल्लाकर कहा, हे यीशु, परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र, मुझे तुझसे क्या काम? मैं तुझे परमेश्वर की शपथ देता हूं कि मुझे पीड़ा ना दे।
इस व्यक्ति के बारे में मरकुस ने लिखा है कि वह व्यक्ति अपने आप को पत्थरों से घायल करता था। इस व्यक्ति को सांकलों और बेड़ियों से बांधा करते थे। यह व्यक्ति निर्वस्त्र होकर घुमा करता था। इतना ही नहीं, पत्थरों को लेकर अपने ही शरीर को कूटता था, अपने आप को घायल किया करता था। बड़ी कोशिशों के बाद सांकलों से, बेड़ियों से बांधकर, इसे जंजीरों से बांधकर कब्रिस्तान में छोड़ दिया करते थे, लेकिन वहां से भी उनको भी तोड़कर बाहर निकलाता था और दुष्टात्माएं इनको जंगलों में भगाया करती थी और ये अपने आप को पत्थरों से कूटा करता था। जिस व्यक्ति का सामना यीशु मसीह के साथ होता है, उस व्यक्ति के भीतर से दुष्टात्माएं बात कर रही थी, वो स्वयं बात नहीं कर रहा था। उसमें जो सेना बैठी थी दुष्टात्माओं की, वही बात कर रही थी, वो मनुष्य बात नहीं कर रहा था। और जब यीशु मसीह ने उन्हें आज्ञा दी कि उसमें से निकल जाए, तो वह कहते हैं, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह, हमें पीड़ा ना दे। और अगर तो हमें इस मनुष्य में से बाहर ही निकालना चाहता है, तो यहाँ पर जो सुअरों की झुंड चल रही है, हमें आज्ञा दे कि हम सुअरों में प्रवेश करें। यीशु मसीह ने उनसे कहा, पहले इस मनुष्य को छोड़कर निकल जाओ। और दुष्टात्मा निकल गई और सुअरों में घुस गई थी। सुअरों में प्रवेश करने के बाद सुअर सब दौड़ जाते हैं, समुद्र में गिरकर मर जाते हैं। इस व्यक्ति में से निकले हुए दुष्टात्माएं लगभग 2000 सुअरों में प्रवेश करते हैं। मरकुस के इस अध्याय को हम लोग पढ़ते जाते हैं, सारे विवरण हमें नजर आते हैं। 2000 सुअर पानी में डूबकर मर जाते हैं। जो मरने का काम था, अर्थात खुदकुशी का काम, इसी व्यक्ति से करवाना चाहते थे, लेकिन खुदा की अनुग्रह इस व्यक्ति के ऊपर थी कि उस परमेश्वर ने इस व्यक्ति को मरने नहीं दिया, कि उस परमेश्वर ने इस व्यक्ति को मरने नहीं दिया। इसने कई बार कोशिश किया है अपने आप को कूटने के लिए, पत्थरों से मारने के लिए, सांकलों और बेड़ियों से बंदी बनाया जाता था, अपने बल को प्रयोग किया करता था, लेकिन फिर भी वहां से बाहर निकलाता है। इसने अपने शरीर को कई प्रकार से घाव करने की कोशिश किया, अपने शरीर को कई प्रकार से कूटने की, अपने आप को मारने की कोशिश किया। अगर इनको व्यक्तिगत रूप में अपनी आंखों के सामने एक बार अगर कल्पना करना है, ये निर्वस्त्र व्यक्ति सांकलों में बेड़ी में बंधा हुआ और इनके ऊपर से लेकर नीचे तक का घाव ही घाव, खून ही खून दिखाई पड़ता है। इतना घायल हुआ व्यक्ति, खून से भरा हुआ व्यक्ति, निर्वस्त्र व्यक्ति, सांकलों से बंधा हुआ, बेड़ियों से बंधा हुआ व्यक्ति जब यीशु मसीह के सामने आते हैं, उस व्यक्ति के भीतर की दुष्टात्मा यीशु मसीह को पहचान जाती है, लेकिन विनती करते हैं, हमें मनुष्य में से मत निकाल, अगर निकालता भी है हमारी इच्छा के स्थान उस सुअरों में जाने दे। सुअरों में जाने के बाद सुअरों के अंदर इतनी सामर्थ्य नहीं थी कि वे अपने आप को बचा पाए, इसलिए सुअरों को मजबूर कर दिया कि वे पानी में गिर जाए, उसमें खोद जाए और उसमें डूबकर मर जाए। जिस व्यक्ति को खुदकुशी के माध्यम से मारने की कोशिश करते हुए दुष्टात्मा उसमें प्रवेश किए थे, लेकिन जब वो प्रबल नहीं हो पाए, उसे घायल करने के लिए प्रबल हुए हैं, उसे निर्वस्त्र करने के लिए प्रबल हुए हैं, उसके जंजीरों को तोड़ने में, उसके सांकलों को तोड़ने में, उसे भगाने में, उसे जंगल में ले जाने में प्रबल हो चुके हैं, उसे सताने में प्रबल हो चुके थे, लेकिन उसकी जान को लेने में प्रबल नहीं हुए थे, क्योंकि परमेश्वर की अनुग्रह उस व्यक्ति के ऊपर थी। और इसलिए प्रभु यीशु मसीह जब स्वयं उनके सामने आते हैं, उस व्यक्ति के प्राण बचने का एक मौका उनको मिलता है। उद्धारकर्ता परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह उस व्यक्ति के सामने होकर उसको छुड़ाने के लिए, उसको छुटकारा दिलाने के लिए आते हैं और यीशु मसीह की एक आवाज़ से ही दुष्ट आत्मा बाहर निकल जाते हैं। मरने की कोशिश करता हुआ व्यक्ति अभी जीने की प्रयास में है। जो निर्वस्त्र होकर घुमा करता था, आज वस्त्र पहनकर यीशु के पैरों के पास बैठा हुआ है। जिसे जंजीरों से बांधकर अपने वश में किया जाता था, आज बिना जंजीरों के यीशु के सामने शांत होकर बैठा है। जो जंगली स्वभाव का था, जो मूर्ख और क्रूर स्वभाव का व्यक्ति था, आज नम्र होकर एक साधु की तरह यीशु के पास बैठे हुए हैं। जो व्यक्ति अपने आप को मारने की कोशिश कर रहा था, आज वो जीने की कोशिश करता है। यीशु मसीह के संग संग जाने की इच्छा को प्रकट करता है। लेकिन इससे पहले यीशु मसीह से सब लोग कहते हैं, हमारे गांव से निकल जाओ, हमारे शहर से निकल जाओ, हमारे सरहदों को पार करके यहाँ से चले जाओ, क्योंकि वहाँ पर यीशु मसीह के बारे में भय छा गया था। लोग डर गए थे यीशु मसीह को देखकर। एक अद्भुत काम हुआ है, एक आश्चर्यजनक काम हुआ है, एक चमत्कार हुआ है। लोगों को यीशु को मान लेना चाहिए था, यीशु के करीब आना चाहिए था कि यीशु मसीह ऐसे दुष्टात्माग्रस्त व्यक्तियों को भी छुड़ाते हैं, इतने भयंकर स्थिति में रहने वाले व्यक्ति को भी जीवन दान करते हैं, ऐसे मनुष्य को भी यीशु मसीह अपने वश में कर लेते हैं और उसके प्राणों से वापस लौटाते हैं, उसके मानवीय स्वभाव उसके पास लौटाते हैं, दुष्टात्मा के स्वभाव को निकाल देते हैं, क्रूरता के स्वभाव को हटाते हैं, मूर्खता के स्वभाव को हटाते हैं, मृत्यु के स्वभाव को हटाते हैं, भयंकर डरावने रूप को उसमें से निकाल देते हैं। यीशु के करीब आना चाहिए था, लेकिन सब लोग यीशु मसीह से डर कर पीछे चले जाते हैं और यीशु से कहते हैं, हमारे गांव को छोड़कर चले जाओ यहाँ से। यीशु मसीह जब गदरियों के देश को छोड़कर जा रहे थे, दुष्टात्माग्रस्त व्यक्ति जो आज चंगा हो गया था, यीशु मसीह से विनती करते हैं, जहाँ जहाँ तू जाएगा वहाँ पर मुझे अपने साथ में लेकर चल। लेकिन यीशु मसीह ने उसे यह कहकर विदा कर दिया, पहले अपने घर जा, अपने गांव में जा, परमेश्वर ने तेरे जीवन में जो कार्य किए हैं उस बड़े कार्य का वर्णन सबके सामने कर। यीशु मसीह यह कहकर उसे विदा कर देते हैं। नाश होता हुआ प्राण आज बच गया है। हानि की ओर जाती हुई एक आत्मा आज बचाई गई है, छुड़ाई गई है। यीशु मसीह सामने आते हैं, अपने आप चमत्कार हो जाते हैं। यीशु ने कुछ नहीं किया था, उन्होंने कुछ नहीं कहा था। जब किसी के अंदर दुष्टात्माएं होती हैं, प्रभु का सामना जब उनके साथ होते हैं, वो दुष्टात्माएं अपने आप चिल्ला उठती हैं। उस प्रभु को देखकर उनके सामने रुक नहीं सकते हैं, वहां पर टिक नहीं सकते हैं। वे जानते हैं कि उनका स्थान अधोलोक है, वे जानते हैं कि उनका स्थान वो नरक है, इसलिए यीशु मसीह के सामने चिल्ला चिल्ला कर दुष्टात्मा कहने लगी, हमें पीड़ा ना दे। आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक सुन रहे हैं हमारे प्रिय श्रोताओं, परमेश्वर के प्रिय भक्तगणों, मत्ती ने, मरकुस ने और लूका ने, तीनों ने इस घटना को अपने अपने सुसमाचार में लिख रखा है। आज प्रभु यीशु मसीह आपसे और मुझसे इसी घटना के माध्यम से बातें करते हैं। चाहे हमारे भीतर किसी प्रकार की क्रूर स्वभाव क्यों ना हो, हमारे भीतर किसी प्रकार की मूर्ख स्वभाव क्यों ना हो, यह हो सकता है ये हम में है या फिर उन लोगों में है जिनके साथ हमारा कोई संपर्क है, जिनके साथ हमारा उठबैठ होता है, जिनसे हमारी बातचीत होती है, जिनसे हमारी संगति होती है, जिनके साथ हम मिलकर काम करते हैं, संग चलते हैं, साथ निवास करते हैं। चाहे हमारे अंदर हो या किसी और के अंदर क्यों ना हो, अगर हम यीशु मसीह के नाम को ही वहाँ पर लेकर आते हैं, यीशु के इस वचन को ही अगर हम अपने मुंह से उच्चारण करते हैं, उनके नाम को अगर अपने मुंह से हम लोग कबूल करते हैं, मुंह से कह देते हैं, यीशु के नाम पर कोई ताकतें नहीं रुक पाएंगी, कोई शैतानी शक्तियां नहीं रुक पाएंगी। सारी दुष्ट ताकतें, सारी मूर्ख ताकतें, सारी क्रूर ताकतें, सारी भयंकर ताकतें, सारी डरावनी ताकतें, सारी मृत्यु की ताकतें, सारी आत्महत्या की ताकतें, सारी विनाश की ताकतें, सारी परेशानी की ताकतें, सारी पीड़ा की ताकतें, हर ताकत यीशु मसीह के नाम से निकलकर भाग जाएंगे। वचनों को सुन रहे आपसे प्रभु कहना चाहते हैं, यीशु के नाम वहां पर रखिए जहां पर आपको लगता है कि वही नाम से कुछ चमत्कार हो सकता है। निश्चय परमेश्वर आपके जीवन में एक चमत्कार करेंगे, आपकी छुटकारा के लिए, आपके लोगों की छुटकारा के लिए, आपके सुखदायक और शांतमय जीवन के लिए परमेश्वर एक अद्भुत काम जरूर करेंगे। यीशु मसीह ने किया हुआ तेरहवें चमत्कार के साथ आज की हमारी ध्यान हम यहीं पर समाप्त करते हैं। लेकिन इससे पहले हम दुआ करते हैं, आपके भीतर अगर कोई ऐसी चीज़ है जिससे आप परेशान हैं, या फिर आपके अपनों में कोई ऐसी चीज़ है जिससे आप परेशान हैं और वे भी परेशान हैं, हम दुआ करते हैं और कामना करते हैं इसी वक्त यीशु मसीह के नाम से वो सारी चीज़ें अभी इसी वक्त निकल जाए। परमेश्वर आपको छुड़ाए, आपको छुटकारा दे, आपको स्वतंत्र करे। इसी दुआ और कामना के साथ में आज की हमारी ध्यान उसके पर समाप्त करते हैं। आप सुनते रहिए, सुनाते रहिए आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक। कल फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। God bless you.